Hello friends, welcome to my channel. आज हम one piece umbrella cut kurti की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए मैंने 2.5 मीटर फैब्रिक लिया है, ये रेयॉन का है। तो सबसे पहले मैंने फैब्रिक को लंबाई में टू फोल्ड करके रखा है। यहाँ पर ओपन साइड है। अभी हम इसे यहाँ से उठा के ट्रायंगल में फोल्ड करेंगे इस तरह से। इस तरह से अच्छे से फोल्ड कर लेना है, बीच में कोई भी सिलवट ना रहे। तो देखिए हमने इसे फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर हमारी ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। अभी यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर है मेरा थर्टीन इंच, तो उसका हमें हाफ लेना है सिक्स पॉइंट फाइव इंच। तो यहाँ पर शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच और स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। अभी यहाँ से हम आर्म होल लेंगे, तो आर्म होल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट लेना है, तो जितना आपका चेस्ट का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, plus two inch margin add कर लेना है। तो मैं ले रही हूँ इलेवन इंच। अभी शोल्डर से हमें कमर की लेंथ लेनी है, तो वो मैं ले रही हूँ फोर्टीन इंच। अभी यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ नाइन इंच। इस निशान को हम चेस्ट के निशान से जोड़ देंगे। अभी हम आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से एक और आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे, तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ फाइव इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ थ्री इंच। अभी फ्रंट नेक के लिए हम राउंड शेप देंगे और बैक नेक के लिए भी हम राउंड शेप देंगे। अभी देखिए लेंथ मैं यहाँ पर फोर्टी फोर इंच ले रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग लेंथ कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी इस तरह से हमें इंची टेप को सरकाते हुए पूरे में फोर्टी फोर इंच पर मार्क कर लेना है। इंची टेप को हमें नेक वाले पॉइंट पर ही रखना है। तो इस तरह से हमने लेंथ की मार्किंग कर ली है। अभी वेस्ट के निशान को हमें क्रॉस में जोड़ देना है।
तो मार्किंग हो गई है, अभी हम कटिंग कर लेंगे। सबसे पहले हमें बैक नेक और बैक आर्मोल से कटिंग करनी है। तो हमने यहाँ पर कटिंग कर ली है। तो देखिए यहाँ पर हमारे नीचे की तरफ दो पार्ट्स कम आ रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर दो पार्ट्स कम है तो यहाँ पर हम जॉइंट लगा लेंगे। तो दो पार्ट्स हमने लिए हैं इस तरह से। अभी यहाँ पर हम हाफ इंच ऊपर की तरफ रखेंगे क्योंकि हाफ इंच हमारा सिलाई में जाएगा। और उसके बाद नीचे का कपड़ा महसूस करते हुए हम मार्किंग कर लेंगे इसी शेप में। और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने जॉइंट के लिए कपड़ा निकाल लिया है। ये देखिए ये दो पार्ट्स हैं। तो अभी सबसे पहले हम इसे पिन लगा के सिक्योर कर लेंगे, जिससे कि जब हम सिलाई करेंगे तो हमें आसानी होगी जॉइंट लगाने में। तो सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है और यहाँ पर पिन लगा लेना है। इसी तरह से दूसरे पार्ट में भी हमें सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है और पिन लगा के इसे अटैच कर लेना है। तो हमने दोनों पार्ट्स के जॉइंट को अटैच कर लिया है। अभी इसमें से हमें बैक पार्ट को साइड में रख देना है। तो इसे ओपन कर लेंगे हम और बैक पार्ट को साइड में रखेंगे। और फ्रंट पार्ट को हम फिर से फोल्ड कर लेंगे। और उसके बाद हमें फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर लेनी है। तो देखिए हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी नेक बनाने के लिए हमें नेक के शेप की स्ट्रिप कट करनी है। तो इस तरह से हमने फैब्रिक का पीस लिया है। तो इसे हमें फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर फोल्ड साइड के ऊपर हमें फोल्ड साइड ही रखनी है। और उसके बाद नेक के शेप में मार्किंग कर लेनी है। अब यहाँ पर हम डेढ़ इंच का मार्जिन ले लेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे।
तो इस तरह से हमने फ्रंट पार्ट के लिए नेक के शेप की स्ट्रिप कट कर ली है। अभी सेम इसी तरह से हम बैक पार्ट के लिए भी नेक के शेप की स्ट्रिप कट करेंगे। अभी हमें फ्रंट पार्ट को सीधी तरफ रखना है। तो इस तरह से हमें इसे राइट साइड में ही रखना है और इसके ऊपर हमें स्ट्रिप को रॉन्ग साइड से रखना है, मतलब उल्टा रख देना है। दोनों की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है और किनारे से सिलाई लगा देनी है। उसके बाद में हमें स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में फोल्ड कर देना है। इस तरह से हमें नेक बना लेना है। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हमने फैब्रिक को टू फोल्ड किया है। अभी हम इसे एक और फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। तो ये हो गया हमारा फोर फोल्ड। और ये फोर फोल्ड मैंने लिया है नाइन इंच का। जितना आपका आर्मोल है उससे दो से तीन इंच ज़्यादा लेना है। तो मैंने नाइन इंच लिया है। अभी हम स्लीव्स की लेंथ लेंगे। तो स्लीव्स की लेंथ मैं ले रही हूँ सिक्सटीन इंच। तो ये हो गई हमारी स्लीव्स की लेंथ। अब यहाँ पर ओपन साइड से थ्री इंच डाउन मार्क कर लेना है और यहाँ से हम स्लीव्स का शेप देंगे। अभी यहाँ पर स्लीव बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सिक्स इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी हमें इसे ओपन कर लेना है और उसके बाद हमें फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ करना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। यहाँ पर देखिए आपको दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद ही फ्रंट का आर्मोल कट कर लेना है। तो इस तरह से कटिंग करने से आपके फ्रंट का आर्मोल आगे पीछे नहीं होगा, दोनों साइड के स्लीव्स के आर्मोल बराबर कट होंगे। तो ये है हमारे दोनों साइड के दो sleeves. Thank you for watching my video. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.